नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं नरेश कौशल, दैनिक अर्थ प्रकाश मीडिया ग्रुप की ओर से आज एक बार फिर आपके लिए लेकर आया हूँ समाचार पत्रों की संक्षिप्त समीक्षा, क्योंकि आज हम हरियाणा के छात्रों की परीक्षाओं के बारे में एक विशेष बात करना चाहेंगे, जानकारी देना चाहेंगे। वैसे परीक्षार्थियों को खास करके अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट के जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं, उनको कुछ ना कुछ तो ये पता चल गया होगा कि उन्हें अब परीक्षाएँ आवश्यक रूप में, अनिवार्य रूप में देनी ही होगी। हम आपको थोड़ा विस्तार से बताएंगे ताकि आपको पूरी जानकारी उनके अभिभावकों को भी मिल सके कि परीक्षाएं कब के लिए तय हैं और परीक्षाओं का क्या पैटर्न होगा और परीक्षा केंद्रों की क्या स्थिति होगी। इस पर हम चर्चा करेंगे बाद में, लेकिन सबसे पहले हम चलते हैं समाचारों की मुख्य सुर्खियों की ओर। सबसे पहले बात करेंगे दैनिक अर्थ प्रकाश। दैनिक अर्थ प्रकाश में चीन के साथ जो तनातनी भारत की चल रही है उसके बारे में समाचार है। लद्दाख में धरे गए चीनी सेंसर व कैमरे, भारत का ऊंची चोटियों पर कब्जा। ये समाचार सभी लगभग जो हिंदी के दैनिक हैं उनमें मुख्य रूप से दिया गया है। और इसके अलावा जो अर्थ प्रकाश ने खास खबर उठाई है वो है हरियाणा सचिवालय से संबंधित, और वहाँ पे बड़ी गंभीर स्थिति है जो इसको संक्रमण को लेकर। अब तक चार दर्जन कर्मचारी जो है कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें सीएम विंडो व राज्य मंत्री का सेवादार भी जो है वो भी चपेट में आया है। तो स्वास्थ्य विभाग ने कहा है कि सभी का जो है टेस्ट होगा। और इसके साथ ही जो मिनी सचिवालय में हेल्थ ब्रांच है वो तीन दिन के लिए जो है वो बंद कर दी गई है। अब चलते हैं दैनिक भास्कर। दैनिक भास्कर ने जो है समाचार दिया है कि दिल्ली नहीं अब पुणे देश का सबसे संक्रमित शहर कोरोना से पीड़ित। और आज समाज का मुख्य समाचार, भारत ने चीन को खदेड़ा, जैसे हमने पहले भी अर्थ प्रकाश के समाचार बताया। ड्रैगन के सेंसर कैमरे फेल। और इसके साथ ही अमर उजाला की बात करते हैं। अमर उजाला में captainamrindersingh मुख्यमंत्री पंजाब ने बहुत ही जो बड़ी गंभीर बात उन्होंने कही है, एक आशंका व्यक्त की है कि कोरोना के संक्रमण से इस मास के अंदर दो हज़ार लोगों की जो है मौत हो सकती है। पंजाब केसरी की बात करते हैं, लगभग सभी समाचार पत्रों में ये खबर होगी, लेकिन उन्होंने जरा मुद्दा सुर्खियों में उठाया है। सुप्रीम कोर्ट ने दूरसंचार कंपनियों को कर्ज चुकाने में दस साल की जो है मोहलत दे दी है।
अब लेते हैं दैनिक जागरण। दैनिक जागरण में सुरेश रैना, जैसा कि आपने सुना होगा, पढ़ा होगा खबरों को, कि पठानकोट के एक गांव है जो थरियाल थरियाल गांव, वहाँ पे उनकी बुआ फूफा का परिवार रहता था, उन पे एक हमला हुआ है और उस हमले में रैना के फुफेरे भाई की मौत हो गई और उनकी बुआ बड़ी गंभीर है। जब क्रिकेट खिलाड़ी रैना ने इसके बारे में ट्वीट किया तो अमरिंदर सिंह हरकत में आए। मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने इसके लिए एक एसआईटी गठित की है। दैनिक ट्रिब्यून को लेते हैं। अलविदा प्रणवदा, जैसे आप जानते हैं पूर्व राष्ट्रपति का देहांत हुआ और उनकी जो अंतिम संस्कार कल हुआ उसके बारे में समाचार है। और इसके साथ ही राजीव कुमार ने चुनाव आयुक्त का पद संभाला। तो ये थे आज के समाचार। और अंत में हम आपको, जैसा पहले भी हमने कई बार सुनाया है, दैनिक अर्थ प्रकाश टेंशन खलास के नाम से एक पॉकेट कॉलम चलाता है जिसमें एक व्यंग बाण होता है आज की परिस्थितियों पर, वो हम अंत में सुनाएंगे। लेकिन अभी हम बात करते हैं, जैसे मैंने पहले आपसे कहा कि हरियाणा के अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट इन छात्रों के जो अंतिम वर्ष के छात्र थे उनके परीक्षाओं को लेकर बड़ी दुविधा थी। कई तरह की राजनीति बीच में आड़े आ रही थी, परीक्षाएं हों, कुछ कहते थे परीक्षाएं ना हों, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने तय कर दिया कि ये परीक्षाएं होनी ही चाहिए। तो उसको लेकर जो उसमें विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों के जो U.G.C यानी कि P.G अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट फाइनल के विद्यार्थियों की जो परीक्षा है उसकी दुविधा को अब दूर कर दिया गया है, उनकी अनिश्चितता को अब दूर कर दिया गया है। अब ये तय है कि U.G यानी कि अंडर ग्रेजुएट और P.G यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट के अंतिम वर्ष के छात्र छात्राओं को आगामी सितंबर मास के करीब दूसरे पखवाड़े में परीक्षा में बैठना होगा और ये परीक्षाएं संभवतः उसी मास के यानी कि सितंबर मास के अंत तक संपन्न हो जाएंगी और इन परीक्षाओं के जो परिणाम हैं वो अक्टूबर 2020 की समाप्ति तक ही घोषित कर दिए जाएंगे। ये निर्णय जो है ये मंगलवार यानी कि कल हरियाणा राज्य उच्चतर शिक्षा परिषद के जो कुलपतियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस करके लिया गया। बैठक की अध्यक्षता परिषद के चेयरमैन बी के कुठियाला ने की। यहाँ आपको स्मरण करा दें कि जैसे मैंने पहले भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में स्पष्ट किया था कि अंतिम वर्ष की परीक्षाएं अनिवार्य रूप से होनी ही चाहिए। अतः इन परीक्षाओं का आयोजन सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर और केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय और U.G.C की अनुशंसाओं के मुताबिक हो रहा है।
यहाँ ये भी आपको स्पष्ट करना चाहते हैं कि विश्वविद्यालय के अंतिम वर्ष के छात्रों के लिए कंपार्टमेंट और रीअपियर का भी प्रावधान है, ताकि विद्यार्थियों को इस बारे में कोई शंका न रहे। उनको भी ये मौका ज़रूर मिलेगा कि वो रीअपियर और कंपार्टमेंट का अपना एग्ज़ाम दे सकें। यहाँ एक और बात स्पष्ट कर दें, आज जैसा कि आपको पता है कि कैसे हालात हैं, जो कोरोना संक्रमण का जो चिंता लोगों को हो सकती है, तो यहाँ अभिभावकों और जो छात्र हैं उनको हम बता देना चाहते हैं कि छात्रों को ये छूट होगी कि वे परीक्षाएं ऑनलाइन देना चाहते हैं या कि ऑफलाइन। दूर दराज से आने वाले छात्रों के लिए हॉस्टलों में प्रवास की जो है वो सुविधा भी होगी। इतना ही नहीं, संक्रमण से बचाव के लिए उनको एक जगह से जो दूरी होगी छात्रों की, बेंचेज या तो हटाए जाएंगे या बेंच दूर किए जाएंगे, दो दो गज की दूरी जो है वो ज़रूर सुनिश्चित की जाएगी। यहाँ पे एक बात और कि जो छात्रों के लिए तय किया गया है कि, कि कैसे जो परीक्षा पत्र जो हैं कैसे होंगे क्वेश्चन, तो उसके बारे में कई दो राय है, मैं उसको उसके बारे में अभी आपको बाद में बताता हूँ। लेकिन जो शिक्षक संघ है, जो कॉलेज टीचर्स की एसोसिएशन है, उनको जो उनका जो है परीक्षा के जो प्रश्न पत्र हैं उनको लेकर उनका एक ऐतराज़ ज़रूर है। उन्होंने इसके लिए अपने वाइस चांसलर से बात भी की है। उनका ये कहना है कि यूजीसी ऑनर्स के लिए विवरणात्मक प्रश्न पत्र और U.G सामान्य कोर्स की परीक्षा के लिए बहुविकल्पीय जो प्रश्न पत्र होंगे, व्यवस्था ऐसी होगी, तो इसमें अंक जो है वो उसमें अंतर आ सकता है, क्योंकि उनका कहना यह है कि बहुविकल्पीय प्रश्नों से एक स्टूडेंट जो है वो ज़्यादा अंक ले सकता है, जो कि विवरणात्मक में नहीं ले सकता। टीचर ये भी चाहते हैं कि जो परीक्षाओं के अंक जो लगाए जाएंगे वो उसके लिए कॉलेज में ही एक जगह पर जो है चेकिंग जो है कॉपी की वहीं पे हो, ताकि निष्पक्षता जो है वो बनी रहे। हाँ, जहाँ तक डेट शीट का सवाल है, डेट शीट इस प्रकार बनाई जाएगी कि एक समय में कम से कम जो विद्यार्थी हैं वो आए, ज़्यादा भीड़ एकत्रित ना हो परीक्षा केंद्र में, तो कॉलेज के विद्यार्थियों की परीक्षा कॉलेज में ही होगी। जबकि विश्वविद्यालय के परिसरों में जो कोर्स चलते हैं, पाठ्यक्रम चलते हैं, उनकी परीक्षा का दायित्व, उन बच्चों की परीक्षा का जो दायित्व है वो संबंधित डीन और विभागाध्यक्ष को सौंपा गया है। इसके साथ ही ये भी तय किया गया है कि अब परीक्षा में तीन तरह के प्रश्नों को शामिल किया जाएगा, जैसा कि मैंने अभी आपसे बोला कि आपको अभी इसकी जानकारी देते हैं। वो कैसे तीन तरह होंगे? पहला होगा बहुविकल्पीय, दूसरा होगा संक्षिप्त और तीसरा होगा विवरणात्मक, ताकि छात्र ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों मोड में सरलता से परीक्षा दे सकें। एक बात और, ऑनलाइन जो परीक्षा देंगे उनको उत्तर पुस्तिका को डाउनलोड करना है, अपलोडिंग करना है, उसके लिए उनको 15 मिनट अतिरिक्त भी समय जो है वो दिया जाएगा। और ये भी तय किया गया है कि जो छात्र परीक्षा नहीं दे सकेंगे उनको जल्दी ही ऐसी व्यवस्था की जाएगी कि उनको परीक्षा देने का फिर एक अवसर मिल सके। तो ये थी जो छात्रों की दुविधा दूर करने की बात, परीक्षाओं की अनिश्चितता को दूर करने की बात। तो इसके साथ ही हम अपने इस कार्यक्रम को समाप्त करने से पहले आपको अर्थ प्रकाश का जो व्यंग्यबाण एक हमेशा ही जो एक काव्य में होता है वो हम आपको सुनाना चाहेंगे। तो एक खबर जो अखबारों में सुर्खियां बनी थी कल, वो थी रेस्तरां और बार 1 सितंबर से खुले, मगर रुलदू फिर भी परेशान। कल क्या था, मंगलवार 1 तारीख, बार खुल गए, लेकिन होता क्या है कि कुछ दिन होते हैं जब ड्रिंक्स नहीं लेते लोग, तो उसको लेकर ये एक व्यंग्यबाण किया है। बार खुले हैं मंगलवार, श्राद्ध नराते फिर त्योहार। बार खुले हैं मंगलवार, श्राद्ध नराते फिर त्योहार, घूंट सबर की पी रुलदू सोचे, कब घूमेगा सिर लाचार। घूंट सबर की पी कर सोचे, कब घूमेगा सिर लाचार। तो इसी के साथ इजाज़त लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।